इस एक lecture के अंदर मैं आपको जिस add in के बारे में बताने वाला हूँ that is very important add in, जिसका नाम एक्स रियल स्टैटिस्टिक्स है, एक्सेल रियल स्टैटिस्टिक है। स्टैटिस्टिक्स है, ये टोटली फ्री में है। अक्सर एडिन्स काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव भी होती हैं, बट ये add in आपके लिए बहुत ज़्यादा कारामद साबित होने वाली है अगर आप data analysis करने वाले हैं। कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे इसे यूज़ करना है, मैं अभी आपको बताता हूँ। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे अगेन आपने गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे लिखना है रियल स्टैटिस्टिक्स यूजिंग एक्सेल। इसको लिखने के बाद ये पहला ही लिंक आपके पास आएगा, रियल स्टैटिस्टिक्स यूजिंग एक्सेल। इस पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये इस तरीके से आपके पास डिफरेंट किस्म की एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ठीक है, वेबसाइट जैसे ही ओपन होगी, यहाँ पे अगर आप गौर करें तो आपके पास रियल स्टैटिस्टिक्स रिसोर्स पैक एक आपने देखना है, जो ऊपर फ्री डाउनलोड में जाना है, रिसोर्स पैक पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये इस तरीके से आपके पास रिसोर्स पैक आ जाएगा। इस रिसोर्स पैक के अंदर आपके पास सारे की सारी जो एडिन्स हैं वो मौजूद हैं जो हमने अब यूज़ करनी है। आपने कैसे डाउनलोड करना है, ये डाउनलोड का तरीका बताया गया, कैसे कहाँ पे किस तरीके से चलेगी यहाँ पे ये भी बताया गया। और अगर आप यहाँ पे चेक करें तो ये इसका वर्जन टू है, वर्जन वन भी है, और वर्जन टू और वर्जन वन में क्या क्या फ़र्क है, you can also see that. जैसे कि आप देख सकते हैं कि अगर आपने ये विंडोज़ के लिए यूज़ करनी है तो यहाँ से आप क्लिक करेंगे, और अगर मैक के लिए यूज़ करनी है तो आपके पास मैक की ऑप्शन आ जाएगी अगर आप मैक से ऑनलाइन हुए पड़े। But for Windows I would recommend कि आप यहाँ पे क्लिक करें। यहाँ पे लिखा हुआ है if you accept the licence agreement click here on real statistics resource pack for Office Excel. Excel की जो 2010, 13, 16, 19, 21 और 365 है, इन सभी पे ये जो एडिन्स है ये काम करेंगी। With help to download the latest Excel for Windows version and resource pack accompanies this website. ठीक है, 9.1.1 है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरे पास डाउनलोड के अंदर ये एक्सेल रियल स्टैट्स जो है वो आ चुकी है। ठीक है, जैसे ये मेरे पास मैं डाउनलोड में जाऊंगा, ये मेरे पास यहाँ पे आ चुका है। मैं इसको कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं इसको ऐसी जगह पे सेव कर लूँगा जो मेरे लिए इंतहाई ज़रूरी है। से फॉर एग्जांपल मैं इसे डॉक्यूमेंट्स के अंदर सेव कर लेता हूँ डाउनलोड से कॉपी करके। ऑफकोर्स ये मेरे पास इसका नाम डिफरेंट है तो मैं इसको यहाँ से इस तरीके से कर लेता हूँ। अब जो इंपॉर्टेंट काम है एक्सेल रियल स्टैट का, यहाँ पे अगर आप गौर करें तो ये एक फाइल है जिसकी एक्सटेंशन जो है वो क्या है। अभी मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ, आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे अगर चेक करें इसकी जो एक्सटेंशन है that is dot X lam. ठीक है, ये add in की डॉट एक्स एल ए एम जो है वो इसकी एक्सटेंशन होती है। एक्सटेंशन का मतलब होता है फाइल के एंड पे जो चीज़ लगी हो। ठीक है, पाँच इशारिया पाँच एक एम बी की है। आपने काम क्या करना है, इस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद सबसे पहले आपने इसको यहाँ से ये पढ़ना है, this file came from another computer and might be block due to help protect this computer. आपने इसे अनब्लॉक करना है। क्या करना है, अनब्लॉक करना है। सबसे पहले अनब्लॉक करना है। अगर आप अनब्लॉक नहीं करेंगे तो आपको एरर आएगी और वो एरर जो है आपके लिए मसला बनेगी। तो आपने इसे अनब्लॉक करके अप्लाई कर देना है, ओके कर देना है। जैसे ये मैंने इसे अनब्लॉक कर दिया, मुझे पता है डॉक्यूमेंट्स के अंदर ये मेरे वाली एक्सटेंशन पड़ी है। मैंने अगेन एक्सेल में जाना है, फाइल पे क्लिक करना है, टॉप लेफ्ट पे यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एडिन्स पे क्लिक करना है। अगेन वही प्रोसीजर है।
गो पे क्लिक करूँगा। गो पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पे ये सारी की सारी एडिन्स आ जाएंगी। आपके सामने ये वाली add in अभी शो नहीं हो रही होगी, ठीक है। सो don't worry अगर आपके पास ये शो नहीं हो रही। अब आपने ब्राउज पे क्लिक करना है। ब्राउज पे क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है, डॉक्यूमेंट्स में जाना है जहाँ पे आपने वो सेव की है और इस add in को यहाँ पे क्लिक करके ओके कर देना है और इसको यस कर देना आपने। क्यों? क्योंकि ये जो add in है आपके पास एक्स रियल स्टैट्स, ये फिर आपके पास आ जाएगी, ठीक है। अगेन वही तरीका मैं बताता हूँ, ब्राउज पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने जाना है डॉक्यूमेंट्स के अंदर। डॉक्यूमेंट्स में जाने के बाद यहाँ से आपने वो जो फाइल आपने सेव की थी जिसे अनब्लॉक किया था इसे ओके करके ओपन कर लेना। अगर आपके पास पहले ओपन है तो इसको मैं दोबारा से रिप्लेस कर देता हूँ एंड ओके कर देता हूँ। तो अब मेरे पास जो add in के अंदर है, अगर आप गौर करें टॉप पे एडिन्स का एक मेरे पास जो है यहाँ पे एक हेडिंग आ गई है एडिन्स की। अब इसका मतलब है कि एक्सेल रियल स्टैट्स जो है, जो अभी मैंने add in इंस्टॉल की है, यहाँ से डाउनलोड करने के बाद ये मेरे पास इस तरीके से add in के अंदर आ गई है। और अगर आप गौर करें टॉप लेफ्ट के ऊपर यहाँ पे लिखा भी हुआ है रियल स्टैटिस्टिक्स। ये रियल स्टैटिस्टिक्स वालों की फ्री में add in आपके पास मौजूद है। ऑफकोर्स आपको लाइसेंस इसका पढ़ना पड़ेगा। आप इस पर क्लिक करते हैं, data analysis टूल पैक पे क्लिक करते हैं एंड here you go. ये सारे के सारे data analysis के टेस्ट जो हैं यहाँ पे दिए गए हैं, जिसमें डिस्क्रिप्शन भी है, descriptive statistics के सारे टेस्ट हैं, ठीक है। फ्रीक्वेंसी टेबल हो गया, हिस्टोग्राम हो गया, कर्नल डेंसिटी हो गया, डाइवर्सिटी इंडिसेस हो गया, होमोजेनिटी ऑफ वेरिएंसेस हो गया, आरओसी कर्व हो गया, स्टेप चार्ट हो गया, and there are many other things. जितने भी आप टेस्ट सोच सकते हैं तो बेसिक से इंटरमीडिएट लेवल बल्कि एडवांस लेवल के वो सारे दिए गए हैं। फिर रिग्रेशन के सारे एनालिसिस हैं, लीनियर रिग्रेशन हो गया, मल्टी लीनियर रिग्रेशन हो गया, वेटेड लीनियर रिग्रेशन हो गया, मल्टीनोमियल रिग्रेशन हो गया, and there are many other regression, ridge regression, Poisson regression, यानी कि मशीन लर्निंग का टास्क भी यहाँ पे तकरीबन दिया हुआ है। फिर अनोवा है, one way ANOVA, two way ANOVA, three way, three fixed factor ANOVA, one way repeated measure of ANOVA, MANOVA, इस तरीके से एनकोवा, मेनकोवा, यहाँ पे सारे दिए हुए हैं, ठीक है। स्प्लिट प्लॉट डिजाइन है, रैंडम कंप्लीट प्लॉट डिजाइन है। फिर आपके पास टाइम सीरीज के अरीमा मॉडल है, सीजनैलिटी है, अरीमैक्स है, कोरेलोग्राम है, और फिर फोरकास्ट एक्यूरेसी है, there are many other things. फिर मल्टीवेरिएट स्टेटिस्टिक्स अगर आपने करनी है तो यहाँ पे ये सारा कुछ दिया हुआ है। कोरिलेशन पे आपने देखना है तो यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। कोरिलेशन से रिलेटेड कोई भी आपने एसोसिएशन टेस्ट करना है, कोरिलेशन टेस्ट करना है, you can find everything at this one stop shop. Miscellaneous में जाएंगे तो आपके पास मल्टीपल टेस्ट यहाँ पे दिए हुए हैं। कहने का मकसद ये है कि ये एक रियल स्टेटिस्टिक्स की ये एक add in आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, ठीक है, और ये add in आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगेन मैंने आपको जो प्रोसीजर बताया, आपने क्या करना है, गूगल पे जाके यहाँ पे इसको डाउनलोड पे क्लिक कर लेना है। अगर आप मैकबुक चला रहे हैं तो आपके लिए भी यहीं पे ये डाउनलोड पे क्लिक करके आपके, आपके पास इंस्टॉल हो जाएगी। अगर आप मैकबुक को यूज़ कर रहे हैं, अगर आप मैकिनटॉश नहीं यूज़ कर रहे, यानी कि ये मैकिनटॉश होता है मैकबुक का, तो आप विंडोज़ के तरीके से देख सकते हैं जो अभी मैंने आपको बताया। And this is how you can download this extension. और कैसे लिखना है आपने, रियल स्टैटिस्टिक्स रिसोर्स पैक आपने लिख के ये वाली एक्सटेंशन जो है इसे डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। अब इसका जो लिंक है मैंने चैट के अंदर भी आपको दे दिया, आप चैट में भी और डिस्क्रिप्शन में भी जाके इस एक लिंक पे जाके ये सारी की सारी जो डिटेल है वो वहाँ से ग्रैब ग्रैब कर सकते हैं। And then you can also see कि रियल स्टैटिस्टिक्स जो आपके पास add in है वो आपके पास एक्टिव हो जाएगी। ये वाहिद add in है जो स्टैटिस्टिक्स के हवाले से बहुत ही फ्री में आपको अवेलेबल है। बहुत ही फ्री का मतलब ये है कि सब कुछ फ्री है इसमें। अगर मैं आपको बताऊं there are many add-ins out there, जैसा कि यहाँ पे अगर मैं स्टैट लिखूं तो यहाँ पे मेरे पास स्टैट प्लस है, एक्सेल स्टैट है, इसके अलावा there are many other add-ins जो आपको दिखाई देती हैं यहाँ पे एडिन्स के बटन पे क्लिक करने के बाद। लेकिन believe me most of the add-ins are expensive, they charge you hundreds of dollars और उसके बाद वही काम करते हैं जो एक ये कमाल add in रियल स्टैटिस्टिक्स आपके साथ परफॉर्म करती है और आपको हेल्प आउट करती है। तो ज़ाहिर बात है अगर आप एडवांस लेवल पे कुछ करना चाहते हैं तो ये add in आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया हुआ हमारा चैनल तो प्लीज़ do it. अब अगली add in की तरफ हम मूव करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी एक और add in आपके लिए बहुत ज़रूरी है।